सुपरवार बच्चो मेरे सिक्षक साथ्यों प्यारे बच्चो प्यारे बच्चो जैसा कि पहले भी पताया जा चुका है कि भासा संगम कारिकरम मानो संसाधन मंत्राले के माध्यम से और होते हुए केंद्रिये भी देले संग अठन तक आया और फिर वहां से होते हुए इस देश के तमाम के अंद्रिये विद्याले तक यह पहुच चुका है और इससे संबंधित जो कारिकरम हमें आयोजित करने थे उसकी रूप रेखा मैंने आपको बताई थे उसमें प्रते एक दिन किसी एक भासा को चुना जाना है और उससे चुनकर उस भासा से संबंधित जो समान्य तोर पर इस्तमाल किये जाने वाले कुछ महत्वण वाक्य हैं उसमें कम से कम पाँच वाक्य होने चाहिए जिसका रूपांत रण उस भासा में किया जाना है और उसे प्रार्थ्रा सवास से प्रस्तूत किया जाना है ताकि एक समान्य ग्यान उस भासा के बारे में एक समान्य समझ उस भासा के बारे में आपकी बन सके उसी कारेकरम के तहट आज अस्मिज भासा को लेकर मैं स्वयम आपके सामने आया हूँ और इसमें पाच वाक्य है उन पाचों वाक्य का जो मूल रूप यानि हिंदी में है सबसे पहले हो मैं बताऊंगा और उसके बाद तुरत बाद उसका असमी रूप मैं बोलूँगा यहां से और आप उसे दोहराएंगे इस पश्ट है तो सबसे पहले एक सब्ध है जो अपने आप में कोई वाक्य जैसा ही है नमस्कार असमी में भी यह नमस्कार ही होगा नमस्कार दुसरा वाक्य है आपका नाम क्या है हिंदी में आपका नाम क्या है असमी में आपोनार नाम के आप रिपिट करेंगे एक बार फिर आपोनार नाम के तिसरा वाक्य है मेरा नाम सीवी सिंग है आप जब असमी में बोलेंगे तो उस जगह पर आप अपना नाम रख देंगे मैं अपना नाम रखूँगा मेरा नाम सीवी सिंग है मोर नाम सीवी सिंग पुन है एक बार मोर नाम सीवी सिंग चौत्य वाक्य पर हम लोग आते हैं हिंडी में आप कैसे हैं हिंडी में है आप कैसे हैं असमीज में आपनी केने आ शीर में दुरा रहा हूँ आपनी केने आ से और अंटी मुआक के जो है वह हिंदी में है मैं अच्छा हूँ हिंदी में उसका रूप है मैं अच्छा हूँ असमिज रूप मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं मोई भाले आसो पुना एक बार मोई भाले आसो बहुत धन्यवाद